26 जनवरी 5000 को कौन सा दिन होगा? दोस्तों क्या आप भी कोई भी कैलेंडर क्वेश्चंस मात्र पाँच सेकेंड के अंदर आप सॉल्व करना चाहते हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट देखना होगा। अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट देखते हैं तो कोई भी कैलेंडर क्वेश्चन आप मात्र पाँच सेकेंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं। इसके लिए आपको तीन कोड याद रखना होगा और एक सूत्र याद रखना होगा, जो कि उसके ऊपर वीडियो बना चुका हूँ। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, प्लीज़ उस वीडियो को एक बार जरूर देखिएगा। तो चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए सूत्र के अनुसार पहले हम क्या लिखते हैं, तारीख लिखते हैं। तारीख दिया हुआ छब्बीस, उसके बाद लिखते हैं महीना का कोड, महीना दिया हुआ जनवरी और जनवरी का कोड होता है वन। उसके बाद हम लिखते हैं वर्ष, वर्ष दिया हुआ पाँच हज़ार, लेकिन लास्ट दो ही डिजिट लिखेंगे। लास्ट दो डिजिट क्या है, डबल जीरो है। उसके बाद लिखते हैं लीप वर्ष, तो जीरो वर्ष के अंदर कितने लीप वर्ष होगा, जीरो होगा। उसके बाद लिखते हैं शताब्दी कोड, तो पाँच हज़ार की शताब्दी कोड क्या होता है, दो होता है। सभी को जोड़िए, सात से भाग दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। सभी को जोड़ेंगे तो कितना होगा, उनतीस। उनतीस में यदि हम सात से भाग देंगे तो कितना बार में, चार बार में, सात चौक अट्ठाईस। तो शेष आपका क्या बचा, शेष आपका एक बच गया। ये जो एक बचा है, अब पता कीजिए कि कौन सा दिन का कोड एक होता है। आपको याद होगा रविवार का कोड क्या होता है, एक होता है। यानी 26 जनवरी 5000 को कौन सा दिन होगा, रविवार होगा। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपके लिए एक इम्पोर्टेंट सवाल लेके आया हूं, जो कि सभी एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट रहेगा और इस टाइप की जितने भी सवाल है आप मात्र पाँच सेकंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं। इसके लिए आपको तीन कोड याद रखना होगा और एक सूत्र याद रखना होगा। उसके ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, तो प्लीज़ उस वीडियो को एक बार जरूर देखिएगा। तो चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए इकतीस जनवरी अठारह सौ नब्बे को कौन सा दिन था, तो सूत्र के अनुसार पहले हम क्या लिखते हैं, तारीख लिखते हैं, उसके बाद महीना का कोड, महीना दिया हुआ जनवरी, जनवरी का कोड वन, उसके बाद लिखना होगा वर्ष, वर्ष दिया हुआ अठारह सौ नब्बे, लेकिन सिर्फ लास्ट दो ही डिजिट लिखना है, सिर्फ नब्बे। उसके बाद आपको लिखना होगा लीप वर्ष, तो लीप वर्ष पता करने के लिए हम क्या करते हैं, चार से भाग देते हैं, जो भागफल आएगा वही आपका लीप वर्ष कहलाएगा। तो नब्बे में हम यदि हम चार से भाग देंगे तो भागफल क्या आएगा, बाईस, यानी कि नब्बे वर्ष के अंदर बाईस लीप वर्ष है। उसके बाद लिखना होगा शताब्दी कोड, तो अठारह सौ की शताब्दी कोड दो होता है, सभी को जोड़िए, सात से भाग दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। सभी को जोड़ेंगे तो कितना होगा, एक सौ छियालीस, एक सौ छियालीस में यदि हम सात से भाग देंगे तो कितना बार में, बीस बार में, बीस सत्ते कितना होता है, एक सौ चालीस। तो शेष आपका क्या बचा, शेष आपका छः बच गया। ये जो छः बचा है, अब पता कीजिए कि कौन सा दिन का कोड छः होता है। आपको याद होगा शुक्रवार का कोड क्या होता है, छः होता है। यानी इकतीस जनवरी अठारह सौ नब्बे को कौन सा दिन था, शुक्रवार था।
26 जनवरी 1500 को कौन सा दिन था? ये जो क्वेश्चन अब मात्र पाँच सेकंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगने दूंगा। इसके लिए आपको तीन कोड याद रखना होगा और एक सूत्र याद रखना होगा। महीना का कोड याद रखना होगा, दिन का कोड याद रखना होगा और शताब्दी का कोड याद रखना होगा। अगर आप ये तीन कोड याद रखते हैं तो क्वेश्चन को मात्र पाँच सेकंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो चलिए फिलहाल इस कोड के ऊपर एक नज़र मारते हैं।
देखिए, संडे का कोड होता है वन, मंडे का कोड होता है टू और ट्यूसडे का कोड होता है थ्री और वेडनेसडे का कोड होता है फोर और थर्सडे का कोड होता है फाइव और फ्राइडे का कोड होता है सिक्स और सैटरडे का कोड होता है ज़ीरो। बस आपको इतना ही याद रखना होगा। तो चलिए हम आपको बताते हैं महीना का कोड। कैलेंडर महीना का कोड, जनवरी का कोड होता है वन, फरवरी का कोड होता है फोर और मार्च का कोड होता है फोर और अप्रैल का कोड होता है ज़ीरो और मई का कोड होता है टू और जून का कोड होता है फाइव और जुलाई का कोड होता है ज़ीरो। अगस्त का कोड होता है थ्री और सितंबर का कोड होता है सिक्स, अक्टूबर का कोड होता है वन और नवंबर का कोड होता है फोर और दिसंबर का कोड होता है सिक्स। और एक बात आपको ध्यान में रखना है, यदि आपका क्वेश्चन लीप वर्ष में पूछा जाए और जनवरी और फरवरी महीना के आधार पर यदि क्वेश्चन पूछा जाए तो जनवरी और फरवरी महीना का क्या होता है, कोड चेंज हो जाता है। जनवरी का कोड हो जाएगा ज़ीरो और फरवरी का कोड हो जाएगा थ्री। बस आपको इतना ही याद रखना होगा। तो चलिए हम आपको बताते हैं century Code के बारे में। देखिए, शताब्दी कैलेंडर शताब्दी के कोड के बारे में बता रहा हूँ। चौदह सौ से चौदह सौ निन्यानवे का कोड होता है टू, पंद्रह सौ से पंद्रह सौ निन्यानवे का कोड होता है ज़ीरो, सोलह सौ से सोलह सौ निन्यानवे का कोड होता है सिक्स, उन्नीस सौ से उन्नीस सौ निन्यानवे का कोड होता है ज़ीरो, दो हज़ार से दो हज़ार निन्यानवे का कोड होता है सिक्स, इक्कीस सौ से इक्कीस सौ निन्यानवे का कोड होता है फोर, बाईस सौ से बाईस सौ निन्यानवे का कोड होता है टू, तेईस सौ से तेईस सौ निन्यानवे का कोड होता है ज़ीरो, चौबीस सौ से चौबीस सौ निन्यानवे का कोड होता है सिक्स, पच्चीस सौ से पच्चीस सौ निन्यानवे का कोड होता है फोर, छब्बीस सौ से छब्बीस सौ निन्यानवे का कोड होता है टू और तीन हज़ार से लेकर तीन हज़ार निन्यानवे का कोड होता है टू और चार हज़ार से लेकर चार हज़ार निन्यानवे का कोड होता है सिक्स, पाँच हज़ार से लेकर पाँच हज़ार निन्यानवे का कोड होता है टू। बस आपको इतना ही याद रखना होगा। कैलेंडर क्वेश्चंस को सॉल्व करने का सूत्र, यदि आप इस सूत्र को याद रखते हैं तो कैलेंडर क्वेश्चन आप मात्र पाँच सेकंड में सॉल्व कर सकते हैं। कोई भी कैलेंडर क्वेश्चन आप मात्र पाँच सेकंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं। देखिए, पहले लिखना होगा दिनांक, उसके बाद लिखना होगा महीना का कोड, उसके बाद लिखना होगा वर्ष, उसके बाद लिखना होगा लीप वर्ष और उसके बाद लिखना होगा शताब्दी का कोड। सभी को जोड़ के सात से भाग दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो चलिए क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। 26 जनवरी 1500 को कौन सा दिन था? देखिए, सूत्र के अनुसार पहले हम क्या लिखते हैं, तारीख लिखते हैं। तारीख दिया हुआ 26, उसको लिखते हैं महीना का कोड, महीना दिया हुआ जनवरी और जनवरी का कोड होता है वन, उसको लिखते हैं वर्ष, वर्ष का दो ही डिजिट लिखते हैं, लास्ट दो ही डिजिट, तो दो डिजिट क्या है, जीरो है। उसके बाद लिखते हैं लीप वर्ष, तो जीरो वर्ष के अंदर लीप वर्ष कितना आएगा, जीरो ही आएगा। उसके बाद लिखेंगे शताब्दी का कोड, तो 1500 की शताब्दी कोड क्या होता है, जीरो होता है। सभी को जोड़िए, सात से भाग दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। सभी को जोड़ेंगे तो कितना होगा, सत्ताईस होगा। सत्ताईस में यदि हम सात से भाग देंगे तो कितना बार में खाएगा, तीन बार में, सत्या अकेश। तो शेष आपका क्या बचा, शेष आपका छः बचा। अब पता कीजिए छः जो है कौन सा दिन का कोड होता है, आपको याद होगा शुक्रवार का कोड क्या होता है, छः होता है। 26 जनवरी 1500 को कौन सा दिन था, शुक्रवार था। 15 अगस्त सत्रह सैंतालीस को कौन सा दिन था? गाइस ये जो क्वेश्चन है अब मात्र पाँच सेकंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। इसके लिए आपको तीन कोड याद रखना होगा और एक सूत्र याद रखना होगा, जो कि उसके ऊपर वीडियो बना चुका हूँ। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, प्लीज़ उस वीडियो को एक बार जरूर देखिएगा ताकि सारा डाउट क्लियर हो जाए और आप क्वेश्चंस को कम से कम समय में सॉल्व कर सके। तो चलिए क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। देखिए 15 अगस्त सत्रह को कौन सा दिन था? तो सूत्र के अनुसार पहले हम क्या लिखते हैं, तारीख लिखते हैं। तारीख दिया हुआ पंद्रह, उसका लिखते हैं महीना का कोड, महीना दिया हुआ अगस्त और अगस्त का कोड होता है तीन। उसका लिखते हैं वर्ष का लास्ट दो ही डिजिट, वर्ष का लास्ट दो डिजिट, सिर्फ लास्ट दो डिजिट क्या है, सैंतालीस है। उसके बाद क्या लिखते हैं, लीप वर्ष, उसका लिखते हैं लीप वर्ष। तो सैंतालीस वर्ष के अंदर कितने लीप वर्ष है कैसे पता करें, उसके ऊपर भी वीडियो बना चुका हूं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, प्लीज़ उस वीडियो को एक बार जरूर देखिएगा। तो सैंतालीस वर्ष के अंदर कितने लीप वर्ष है ये पता करना है। तो लीप वर्ष पता करने के लिए हम क्या करते हैं, चार से भाग देते हैं, जो आपका भागफल आएगा वही लीप वर्ष कहलाता है। तो सैंतालीस वर्ष के अंदर यदि हम चार से भाग देंगे तो भागफल कितना आएगा, ग्यारह, यानी सैंतालीस वर्ष के अंदर ग्यारह लीप वर्ष है। उसके बाद लिखना होगा सत्रह सौ की शताब्दी कोड। तो सत्रह सौ की शताब्दी कोड क्या होता है, चार होता है। सभी को जोड़िए, सात से भाग दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। सभी को जोड़ेंगे तो कितना होगा, अस्सी होगा। अस्सी में यदि हम सात से भाग देंगे तो कितना बार में खाएगा, ग्यारह बार में। ग्यारह सते कितना होता है, सतहत्तर। तो शेष आपका क्या बचा, शेष आपका तीन बच गया। अब पता कीजिए तीन जो होता है कौन सा दिन का कोड होता है। आपको याद होगा मंगलवार का कोड क्या होता है, तीन होता है। यानी 15 अगस्त सत्रह सौ सैंतालीस को कौन सा दिन था, मंगलवार था। एक अप्रैल सत्रह सौ को कौन सा दिन था? दोस्तों ये जो क्वेश्चन है आप मात्र पाँच सेकंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं। अगर मात्र पाँच सेकंड के अंदर सॉल्व नहीं हुआ तो मैं वीडियो डिलीट कर दूंगा। बस आपको तीन कोड याद रखना होगा और एक सूत्र याद रखना होगा। अगर आप तीन कोड याद रखते हैं और एक सूत्र याद रखते हैं तो मात्र पाँच सेकंड के अंदर आप सॉल्व कर पाएंगे। इसके ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, प्लीज़ उस वीडियो को एक बार जरूर देखिएगा ताकि सारा डाउट क्लियर हो जाए और क्वेश्चंस को आप मात्र पाँच सेकंड के अंदर आप सॉल्व कर पाएं। तो चलिए क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। देखिए एक अप्रैल सत्रह सौ को कौन सा दिन था? तो सूत्र के अनुसार पहले हम क्या लिखते हैं, तारीख, उसको लिखते हैं महीना का कोड, महीना दिया हुआ अप्रैल और अप्रैल का कोड होता है जीरो। उसको लिखते हैं वर्ष का लास्ट दो डिजिट, वर्ष का लास्ट दो डिजिट क्या है, जीरो है। उसको लिखते हैं लीप वर्ष, तो जीरो वर्ष के अंदर कितने लीप वर्ष होगा, जीरो ही तो होगा। उसको लिखते हैं शताब्दी कोड, यानी सत्रह सौ की शताब्दी कोड क्या होगा, सत्रह सौ की शताब्दी कोड होता है चार। सभी को जोड़िए, सात से भाग दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। सभी को जोड़ेंगे तो कितना होगा, पाँच होगा। तो पाँच में सात से तो नहीं भाग लगेगा, यदि सात से ऊपर हो तब हम सात से भाग देते हैं, यदि सात से नीचे ही हो तो हम उसमें भाग नहीं देते हैं। तो अब पता कीजिए जो पाँच आया है कौन सा दिन का कोड होता है। आपको याद होगा गुरुवार का कोड क्या होता है, पाँच होता है। तो एक अप्रैल सत्रह सौ को कौन सा दिन था, गुरुवार था।
15 अगस्त 1799 को कौन सा दिन था? गाइस, क्या आप भी कोई भी कैलेंडर क्वेश्चंस मात्र पाँच सेकंड के अंदर सॉल्व करना चाहते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट देखते हैं तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं कि कोई भी कैलेंडर क्वेश्चन आप मात्र पाँच सेकंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं। इसके लिए आपको तीन कोड याद रखना होगा और एक सूत्र याद रखना होगा, जो कि उसके ऊपर वीडियो बना चुका हूं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, प्लीज़ उस वीडियो को एक बार जरूर देखिएगा ताकि सारा डाउट क्लियर हो जाए। तो चलिए क्वेश्चंस को हम सॉल्व करते हैं। देखिए, 15 अगस्त 1799 को कौन सा दिन था? तो सूत्र के अनुसार पहले हम क्या लिखते हैं, तारीख लिखते हैं। तारीख दिया हुआ पंद्रह, उसको लिखते हैं महीना का कोड, महीना क्या दिया हुआ अगस्त, और अगस्त का कोड क्या होता है, तीन होता है। उसके बाद लिखना होगा वर्ष का लास्ट दो डिजिट, वर्ष दिया हुआ सत्रह सौ निन्यानवे, लेकिन लास्ट दो डिजिट लिखना है, सिर्फ लिखना है निन्यानवे। उसके बाद लिखना होगा लीप वर्ष। तो लीप वर्ष पता करने के लिए हम क्या करते हैं, कोई भी वर्ष में चार से भाग देते हैं तो लीप वर्ष पता चल जाता है। उसके ऊपर भी वीडियो बना चुका हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। तो निन्यानवे में यदि हम चार से भाग देंगे, जो आपका भागफल आएगा वही आपका लीप वर्ष होता है। तो निन्यानवे में यदि हम चार से भाग देंगे तो कितना बार में, चौबीस बार में। उसका लिखना होगा शताब्दी का कोड, तो सत्रह सौ की शताब्दी कोड क्या लिखेंगे, चार। सत्रह सौ की शताब्दी कोड क्या होता है, चार होता है। सभी को जोड़िए, सात से भाग दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। सभी को जोड़ेंगे तो कितना होगा, एक सौ पैंतालीस। एक सौ पैंतालीस में यदि हम क्या करेंगे, सात से भाग देंगे तो कितना बार में, एक सौ पैंतालीस में यदि हम सात से भाग देंगे तो कितना बार में खाएगा, बीस बार में। बीस सते कितना होता है, एक सौ चालीस। तो शेष आपका क्या बचा, शेष आपका बच गया पाँच। ये जो पाँच बचा है, अब पता कीजिए कौन सा दिन का कोड होता है पाँच। आपको याद होगा गुरुवार, तो गुरुवार का कोड क्या होता है, पाँच होता है। तो पंद्रह अगस्त सत्रह सौ निन्यानवे को कौन सा दिन था, गुरुवार था। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपके लिए एक इंपॉर्टेंट सवाल लेके आया हूं, जो कि सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। इस टाइप की जितने भी सवाल है आप मात्र पाँच सेकंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। इसके लिए आपको तीन कोड याद रखना होगा और एक सूत्र याद रखना होगा, जो कि उसके ऊपर वीडियो में बना चुका हूँ। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, तो प्लीज़ उस वीडियो को एक बार जरूर देखिएगा। अगर आप उस वीडियो को कंप्लीट देखते हैं तो इस टाइप की जितने भी सवाल है आप मात्र पाँच सेकेंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए क्वेश्चन में क्या कह रहा है, छब्बीस जनवरी 1750 को कौन सा दिन था। तो सूत्र के अनुसार पहले हम क्या लिखते हैं, तारीख लिखते हैं, उसके बाद लिखते हैं महीना का कोड, महीना दिया हुआ जनवरी और जनवरी का कोड होता है वन। उसके बाद लिखते हैं वर्ष, वर्ष दिया हुआ 1750, लेकिन लास्ट दो ही डिजिट लिखेंगे, सिर्फ पचास लिखेंगे। उसके बाद लिखना होगा लीप वर्ष। तो लीप वर्ष कैसे पता करें, कोई भी वर्ष में चार से भाग देने पर लीप वर्ष पता चल जाता है। तो पचास में यदि हम चार से भाग देंगे तो कितना बार में खाएगा, बारह बार में, यानी कि जो आपका भागफल आएगा पचास में भाग चार से भाग देने पर जो आपका भागफल आएगा वही लीप वर्ष कहलाता है। उसके बाद लिखना होगा शताब्दी का कोड, तो सत्रह सौ की शताब्दी कोड क्या होता है, चार होता है। सभी को जोड़िए, सात से भाग दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा।
सभी को जोड़ेंगे तो कितना होगा? 93 होगा, तिरानवे। तिरानवे में यदि हम सात से भाग देंगे तो कितना होगा? कितना बार में? तेरह बार में। तेरह सौ कितना होता है? इक्यानवे। शेष सबका क्या बचा? शेष सबका दो बचा। ये जो दो बचा है, अब पता कीजिए कि दो जो होता है कौन सा दिन का कोड होता है। आपको याद होगा सोमवार का कोड क्या होता है? दो होता है। छब्बीस जनवरी सत्रह सौ पचास को कौन सा दिन था? सोमवार दिन था। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपके लिए एक इंपॉर्टेंट सवाल लेकर आया हूं, तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। इस टाइप की जितने भी सवाल है आप मात्र पाँच सेकंड के अंदर सॉल्व कर सकते हैं, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। इसके लिए आपको मात्र तीन कोड याद रखना होगा, जो कि उसके ऊपर वीडियो में बना चुका हूं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ, प्लीज़ उस वीडियो को एक बार जरूर देखिएगा। अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट देखते हैं तो इस टाइप की जितने भी सवाल है आप मात्र पाँच सेकेंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए सूत्र के अनुसार पहले हम क्या लिखते हैं? तारीख। तारीख दिया हुआ एक, उसके बाद लिखते हैं महीना का कोड। महीना दिया हुआ क्या? फरवरी। तो फरवरी का कोड क्या होता है? चार होता है। उसके बाद लिखना होगा वर्ष। वर्ष दिया हुआ अठारह सौ, लेकिन लास्ट दो ही डिजिट लिखना है। लास्ट दो डिजिट क्या है? जीरो है। उसके बाद लिखना होगा लीप वर्ष, तो जीरो वर्ष के अंदर कितने लीप वर्ष होगा? जीरो होगा। उसके बाद लिखना होगा शताब्दी का कोड, तो 1800 की शताब्दी कोड क्या होता है? दो होता है। सभी को जोड़िए, सात से भाग दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। सभी को जोड़ेंगे तो कितना होगा? सात। सात में यदि हम सात से भाग देंगे तो कितना बार में? एक बार में। तो शेष आपका क्या बचा? शेष आपका जीरो बचा। ये जो जीरो बचा है, अब पता कीजिए कौन सा दिन का कोड होता है। आपको याद होगा जीरो जो होता है शनिवार का कोड होता है। शनिवार का कोड क्या होता है? जीरो होता है। यानी एक फरवरी अठारह सौ को कौन सा दिन था? शनिवार दिन था। 26 जनवरी 1850 को कौन सा दिन था? दोस्तों इस टाइप की जितने भी सवाल है आप मात्र पाँच सेकेंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। इसके लिए आपको मात्र तीन कोड याद रखना होगा और एक सूत्र याद रखना होगा, जो कि उस पर उसके ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। अगर आप उस वीडियो को कंप्लीट देखते हैं तो कम से कम समय में इस टाइप की सवाल आप सॉल्व कर सकते हैं, पाँच सेकेंड से ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो चलिए हम क्वेश्चंस को सॉल्व करके दिखाते हैं। देखिए कह रहा है क्वेश्चन में क्या, 26 जनवरी 1850 को कौन सा दिन था? तो सूत्र के अनुसार पहले हम क्या लिखते हैं? तारीख लिखते हैं। तारीख दिया हुआ 26, उसको लिखते हैं महीना का कोड, महीना दिया हुआ जनवरी और जनवरी का कोड होता है वन। उसके बाद लिखना होगा वर्ष, वर्ष दिया हुआ 1850, लेकिन लास्ट दो ही डिजिट लिखना है। उसके बाद लिखना होता है लीप वर्ष। तो लीप वर्ष हम कैसे पता करें? 50 में हम क्या करेंगे? चार से भाग देंगे। कोई वर्ष में चार से भाग देने पर जो भागफल आता है वही लीप वर्ष कहलाता है। तो 50 में यदि हम चार से भाग देंगे तो कितना भागफल आएगा? 12 भागफल आएगा। उसके बाद लिखना होगा शताब्दी का कोड। तो 1800 की शताब्दी कोड क्या होता है? दो होता है। सभी को जोड़िए, सात से भाग दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा।
सभी को जोड़ेंगे तो कितना होगा? इक्यानवे होगा। यदि इक्यानवे हम सात से भाग देंगे तो कितना बार में खाएगा? तेरह बार में। तेरह सौ कितना होता है? इक्यानवे। शेष आपका क्या बचा? शेष आपका ज़ीरो बचा। ये जो ज़ीरो बचा यही आपका आंसर है। अब पता कीजिए कि कौन सा दिन का कोड ज़ीरो होता है। आपको याद होगा कि शनिवार का कोड क्या होता है? ज़ीरो होता है। यानी 26 जनवरी 1850 को कौन सा दिन था? शनिवार था। 15 अगस्त अठारह को कौन सा दिन था? दोस्तों, क्या आप भी इस टाइप की सवाल मात्र पाँच सेकंड के अंदर आप सॉल्व करना चाहेंगे तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना होगा और इसके लिए आपको तीन कोड याद रखना होगा और एक सूत्र याद रखना होगा। उसके ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। प्लीज़ उस वीडियो को एक बार ज़रूर देखिएगा। अगर आप उस वीडियो को कंप्लीट देखते हैं तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं कि ये जो क्वेश्चन है आप मात्र पाँच सेकंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए पंद्रह अगस्त अठारह सौ सैंतालीस को कौन सा दिन था? देखिए सूत्र के अनुसार पहले हम क्या लिखते हैं, तारीख लिखते हैं, उसके बाद लिखते हैं महीना का कोड। महीना दिया हुआ अगस्त, अगस्त का कोड होता है तीन, उसके बाद लिखते हैं वर्ष, वर्ष का लास्ट दो ही डिजिट लिखते हैं, सिर्फ सैंतालीस लिखते हैं। उसके बाद लिखना होगा आपको लीप वर्ष। तो लीप वर्ष पता करने के लिए हम क्या करते हैं, चार से भाग देते हैं। कोई वर्ष में चार से भाग देने पर जो भागफल आता है वही लीप वर्ष कहलाता है। तो सैंतालीस में आप क्या करेंगे, चार से भाग देंगे। चार से भाग देंगे तो कितने बार में, ग्यारह बार में, यानी कि भागफल कितना आएगा, ग्यारह आएगा। उसके बाद लिखना होगा शताब्दी का कोड। तो अठारह सौ की शताब्दी कोड क्या होता है, दो होता है। सभी को जोड़िए, सात से भाग दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। सभी को जोड़ेंगे तो कितना होगा, अठहत्तर। अठहत्तर में आप क्या करेंगे, सात से भाग देंगे तो कितना बार में, ग्यारह बार में। ग्यारह सते कितना, सतहत्तर। शेष आपका क्या बच गया, शेष आपका एक बचा है। अब पता कीजिए एक जो होता है कौन सा दिन का कोड होता है। आपको याद होगा रविवार का कोड क्या होता है, एक होता है। यानी पंद्रह अगस्त अठारह सौ सैंतालीस को कौन सा दिन था, रविवार था। एक जून अठारह सौ निन्यानवे को कौन सा दिन था? दोस्तों, क्या आप भी कोई भी Calendar question मात्र पाँच सेकंड के अंदर आप सॉल्व करना चाहते हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट देखते हैं तो कोई भी Calendar question आप मात्र पाँच सेकंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं। इसके लिए आपको तीन कोड याद रखना होगा और एक सूत्र याद रखना होगा, जो कि इसी वीडियो में अभी बताने वाला हूँ। तो प्लीज इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए इस कोड के ऊपर एक नजर मारते हैं। देखिए संडे का कोड होता है वन, मंडे का कोड होता है टू और ट्यूसडे का कोड होता है थ्री और वेडनेसडे का कोड होता है फोर और थर्सडे का कोड होता है फाइव और फ्राइडे का कोड होता है सिक्स और सैटरडे का कोड होता है जीरो। बस आपको इतना ही याद रखना होगा। तो चलिए हम आपको बताते हैं महीना का कोड। कैलेंडर महीना का कोड, जनवरी का कोड होता है वन, फरवरी का कोड होता है फोर और मार्च का कोड होता है फोर और अप्रैल का कोड होता है जीरो और मई का कोड होता है टू और जून का कोड होता है फाइव और जुलाई का कोड होता है जीरो। अगस्त का कोड होता है थ्री और सितंबर का कोड होता है सिक्स, अक्टूबर का कोड होता है वन और नवंबर का कोड होता है फोर और दिसंबर का कोड होता है सिक्स।
और एक बात आपको ध्यान में रखना है, यदि आपका क्वेश्चन लीप वर्ष में पूछा जाए और जनवरी और फरवरी महीना के आधार पर यदि क्वेश्चन पूछा जाए तो जनवरी और फरवरी महीना का क्या होता है, कोड चेंज हो जाता है। जनवरी का कोड हो जाएगा जीरो और फरवरी का कोड हो जाएगा थ्री। बस आपको इतना ही याद रखना होगा। तो चलिए हम आपको बताते हैं century Code के बारे में। देखिए शताब्दी कैलेंडर शताब्दी के कोड के बारे में बता रहा हूँ। चौदह सौ से चौदह सौ निन्यानवे का कोड होता है टू, पंद्रह सौ से पंद्रह सौ निन्यानवे का कोड होता है जीरो, सोलह सौ से सोलह सौ निन्यानवे का कोड होता है सिक्स, उन्नीस सौ से उन्नीस सौ निन्यानवे का कोड होता है जीरो, दो हज़ार से दो हज़ार निन्यानवे का कोड होता है सिक्स, इक्कीस सौ से इक्कीस सौ निन्यानवे का कोड होता है फोर, बाईस सौ से बाईस सौ निन्यानवे का कोड होता है टू, तेईस सौ से तेईस सौ निन्यानवे का कोड होता है जीरो, चौबीस सौ से चौबीस सौ निन्यानवे का कोड होता है सिक्स, पच्चीस सौ से पच्चीस सौ निन्यानवे का कोड होता है फोर, छब्बीस सौ से छब्बीस सौ निन्यानवे का कोड होता है टू, और तीन हज़ार से लेकर तीन हज़ार निन्यानवे का कोड होता है टू, और चार हज़ार से लेकर चार हज़ार निन्यानवे का कोड होता है सिक्स, पाँच हज़ार से लेकर पाँच हज़ार निन्यानवे का कोड होता है टू। बस आपको इतना ही याद रखना होगा। कैलेंडर क्वेश्चंस को सॉल्व करने का सूत्र, यदि आप इस सूत्र को याद रखते हैं तो कैलेंडर क्वेश्चन आप मात्र पाँच सेकंड में सॉल्व कर सकते हैं। कोई भी कैलेंडर क्वेश्चन आप मात्र पाँच सेकंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं। देखिए पहले लिखना होगा दिनांक, उसके बाद लिखना होगा महीना का कोड, उसके बाद लिखना होगा वर्ष, उसके बाद लिखना होगा लीप वर्ष, और उसके बाद लिखना होगा शताब्दी का कोड। सभी को जोड़ के सात से भाग दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो चलिए क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। देखिए क्वेश्चन में क्या कह रहा है, एक जून अठारह सौ निन्यानवे को कौन सा दिन था। तो सूत्र के अनुसार पहले तारीख लिखते हैं, उसके बाद लिखना होगा महीना का कोड, महीना दिया हुआ जून और जून का कोड होता है पाँच, उसके बाद लिखना होगा वर्ष, वर्ष का लास्ट दो ही डिजिट लिखना होगा, सिर्फ निन्यानवे। उसके बाद लिखना होगा लीप वर्ष, तो निन्यानवे में क्या करेंगे, चार से भाग देंगे। लीप वर्ष पता करने के लिए हम क्या करते हैं, चार से भाग देते हैं। तो चार से भाग देने पर जो आपका भागफल आएगा वही लीप वर्ष कहलाता है। तो निन्यानवे यदि हम चार से भाग देंगे तो भागफल क्या आएगा, चौबीस आएगा। उसके बाद आपको लिखना होगा शताब्दी का कोड, अठारह सौ की शताब्दी कोड क्या होता है, दो होता है। सभी को जोड़िए, सात से भाग दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। सभी को जोड़ेंगे तो कितना होगा, एक सौ इकतीस होगा। एक सौ इकतीस में यदि हम सात से भाग देंगे तो कितना बार में, अठारह बार में, अठारह गुना सात करें तो कितना होता है, एक सौ छब्बीस। तो शेष आपका क्या बचा, शेष आपका बच गया पाँच। ये जो पाँच बचा है, अब पता कीजिए कि कौन सा दिन का कोड पाँच होता है। आपको याद होगा गुरुवार का कोड क्या होता है, पाँच होता है। यानी कि एक जून अठारह सौ निन्यानवे को कौन सा दिन था, गुरुवार था। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपके लिए एक इंपॉर्टेंट सवाल लेके आया हूं जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं, और इस टाइप की सवाल जितने भी सवाल है मात्र पाँच सेकेंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। इसके लिए आपको तीन कोड याद रखना होगा और एक सूत्र याद रखना होगा जो कि उसके ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, प्लीज़ उस वीडियो को एक बार जरूर देखिएगा।
अगर आप उस वीडियो को कंप्लीट देखते हैं और डिटेल से यदि समझते हैं तो कोई भी कैलेंडर क्वेश्चन आप मात्र पाँच सेकेंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं, कोई परेशानी नहीं होगी। तो चलिए क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। देखिए 2 अक्टूबर 1869 को कौन सा दिन था? तो सूत्र के अनुसार हम क्या लिखते हैं, पहले तारीख लिखते हैं, उसके बाद लिखते हैं महीना का कोड। महीना दिया हुआ अक्टूबर, और अक्टूबर का कोड होता है वन। उसके बाद लिखते हैं वर्ष, वर्ष का लास्ट दो डिजिट लिखते हैं, तो 1869 है तो लास्ट दो डिजिट लिखेंगे सिर्फ 69। उसके बाद लिखना होगा लीप वर्ष, तो 69 वर्ष के अंदर कितने लीप वर्ष है, तो लीप वर्ष पता करने के लिए हम क्या करते हैं, चार से भाग देते हैं। कोई वर्ष में चार से भाग देने पर जो आपका भागफल आता है वही लीप वर्ष कहलाता है। तो उनहत्तर वर्ष में यदि हम चार से भाग देंगे तो कितना भागफल आएगा, सत्रह भागफल आएगा, यानी कि सत्रह लीप वर्ष हुआ। उसको लिखेंगे century Code यानी शताब्दी कोड, तो अठारह सौ की शताब्दी कोड क्या होता है, दो होता है। सभी को जोड़िए, सात से भाग दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। सभी को जोड़ेंगे तो कितना होगा, इक्यानवे होगा। तो इक्यानवे यदि हम सात से भाग देंगे तो कितना बार में, तेरह बार में, तेरह सते कितना हो गया इक्यानवे, शेष आपका जीरो बचा। ये जो जीरो बचा पता कीजिए कौन सा दिन का कोड होता है। आपको याद होगा कि शनिवार का कोड क्या होता है, जीरो होता है। यानी दो अक्टूबर 1869 को कौन सा दिन था, शनिवार था। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपके लिए एक इंपॉर्टेंट सवाल लेके आया हूं जो कि सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा और इस टाइप की जितने भी सवाल है आप मात्र पाँच सेकंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं। इसके लिए आपको तीन कोड याद रखना होगा और एक सूत्र याद रखना होगा। उसके ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, तो प्लीज़ उस वीडियो को एक बार जरूर देखिएगा। तो चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए इकतीस जनवरी अठारह सौ नब्बे को कौन सा दिन था, तो सूत्र के अनुसार पहले हम क्या लिखते हैं, तारीख लिखते हैं, उसके बाद महीना का कोड, महीना दिया हुआ जनवरी, जनवरी का कोड वन, उसके बाद लिखना होगा वर्ष, वर्ष दिया हुआ अठारह सौ नब्बे, लेकिन सिर्फ लास्ट दो ही डिजिट लिखना है, सिर्फ नब्बे। उसके बाद आपको लिखना होगा लीप वर्ष, तो लीप वर्ष पता करने के लिए हम क्या करते हैं, चार से भाग देते हैं, जो भागफल आएगा वही आपका लीप वर्ष कहलाएगा। तो नब्बे में यदि हम चार से भाग देंगे तो भागफल क्या आएगा, बाईस, यानी कि नब्बे वर्ष के अंदर बाईस लीप वर्ष है। उसके बाद लिखना होगा शताब्दी कोड, तो अठारह सौ की शताब्दी कोड दो होता है, सभी को जोड़िए सात से भाग दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। सभी को जोड़ेंगे तो कितना होगा एक सौ छियालीस, एक सौ छियालीस में यदि हम सात से भाग देंगे तो कितना बार में, बीस बार में, बीस सत्ते कितना होता है एक सौ चालीस। तो शेष आपका क्या बचा, शेष आपका छः बच गया। ये जो छः बचा है अब पता कीजिए कि कौन सा दिन का कोड छः होता है। आपको याद होगा शुक्रवार का कोड क्या होता है, छः होता है, यानी इकतीस जनवरी अठारह सौ नब्बे को कौन सा दिन था, शुक्रवार था। छब्बीस जून पंद्रह सौ को कौन सा दिन था, ये जो क्वेश्चन है आप मात्र पाँच सेकंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगने दूंगा। बस आपको तीन कोड याद रखना होगा और एक सूत्र याद रखना होगा। यदि आप तीन कोड याद रखते हैं, पहला महीना का कोड है और दूसरा दिन का कोड है और तीसरा शताब्दी का कोड है, ये तीनों कोड की मदद से अब ये जो क्वेश्चन है मात्र पाँच सेकंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए फिलहाल इस कोड के ऊपर एक नज़र मारते हैं, उसके बाद क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करेंगे।
देखिए, संडे का कोड होता है वन, मंडे का कोड होता है टू और ट्यूसडे का कोड होता है थ्री और वेडनेसडे का कोड होता है फोर और थर्सडे का कोड होता है फाइव और फ्राइडे का कोड होता है सिक्स और सैटरडे का कोड होता है ज़ीरो। बस आपको इतना ही याद रखना होगा। तो चलिए हम आपको बताते हैं महीना का कोड। कैलेंडर महीना का कोड, जनवरी का कोड होता है वन, फरवरी का कोड होता है फोर और मार्च का कोड होता है फोर और अप्रैल का कोड होता है ज़ीरो और मई का कोड होता है टू और जून का कोड होता है फाइव और जुलाई का कोड होता है ज़ीरो। अगस्त का कोड होता है थ्री और सितंबर का कोड होता है सिक्स, अक्टूबर का कोड होता है वन और नवंबर का कोड होता है फोर और दिसंबर का कोड होता है सिक्स। और एक बात आपको ध्यान में रखना है, यदि आपका क्वेश्चन लीप वर्ष में पूछा जाए और जनवरी और फरवरी महीना के आधार पर यदि क्वेश्चन पूछा जाए तो जनवरी और फरवरी महीना का क्या होता है, कोड चेंज हो जाता है। जनवरी का कोड हो जाएगा ज़ीरो और फरवरी का कोड हो जाएगा थ्री। बस आपको इतना ही याद रखना होगा। तो चलिए हम आपको बताते हैं century Code के बारे में। देखिए, शताब्दी कैलेंडर शताब्दी के कोड के बारे में बता रहा हूँ। चौदह सौ से चौदह सौ निन्यानवे का कोड होता है टू, पंद्रह सौ से पंद्रह सौ निन्यानवे का कोड होता है ज़ीरो, सोलह सौ से सोलह सौ निन्यानवे का कोड होता है सिक्स, उन्नीस सौ से उन्नीस सौ निन्यानवे का कोड होता है ज़ीरो, दो हज़ार से दो हज़ार निन्यानवे का कोड होता है सिक्स, इक्कीस सौ से इक्कीस सौ निन्यानवे का कोड होता है फोर, बाईस सौ से बाईस सौ निन्यानवे का कोड होता है टू, तेईस सौ से तेईस सौ निन्यानवे का कोड होता है ज़ीरो, चौबीस सौ से चौबीस सौ निन्यानवे का कोड होता है सिक्स, पच्चीस सौ से पच्चीस सौ निन्यानवे का कोड होता है फोर, छब्बीस सौ से छब्बीस सौ निन्यानवे का कोड होता है टू और तीन हज़ार से लेकर तीन हज़ार निन्यानवे का कोड होता है टू और चार हज़ार से लेकर चार हज़ार निन्यानवे का कोड होता है सिक्स, पाँच हज़ार से लेकर पाँच हज़ार निन्यानवे का कोड होता है टू। बस आपको इतना ही याद रखना होगा। कैलेंडर क्वेश्चंस को सॉल्व करने का सूत्र, यदि आप इस सूत्र को याद रखते हैं तो कैलेंडर क्वेश्चन आप मात्र पाँच सेकंड में सॉल्व कर सकते हैं। कोई भी कैलेंडर क्वेश्चन आप मात्र पाँच सेकंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं। देखिए, पहले लिखना होगा दिनांक, उसके बाद लिखना होगा महीना का कोड, उसके बाद लिखना होगा वर्ष, उसके बाद लिखना होगा लीप वर्ष और उसके बाद लिखना होगा शताब्दी का कोड। सभी को जोड़ के साथ से भाग दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो चलिए क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। देखिए क्वेश्चन में क्या कह रहा है, 26 जून 1500 को कौन सा दिन था? तो सूत्र के अनुसार पहले हम क्या लिखते हैं, तारीख लिखते हैं और तारीख दिया हुआ 26, उसके बाद लिखते हैं महीना का कोड, महीना दिया हुआ जून और जून का कोड होता है फाइव। उसके बाद लिखना होगा वर्ष, वर्ष का लास्ट दो ही डिजिट यानी कि दो डिजिट क्या है, जीरो है, तो यहाँ जीरो लिखिए। उसके बाद लिखना होगा लीप वर्ष, तो जीरो वर्ष के अंदर कितने लीप वर्ष होगा, जीरो ही होगा। उसके बाद लिखना होगा शताब्दी का कोड यानी सेंचुरी का कोड, तो 1500 की century Code क्या होता है, जीरो होता है। सभी को जोड़िए, सात से भाग दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। सभी को जोड़ेंगे तो कितना होगा, इकतीस होगा। इकतीस में यदि हम सात से भाग देंगे तो कितना बार में, चार बार में, सात चौक अट्ठाईस, तो शेष आपका क्या बच गया, शेष आपका तीन बचा है। अब पता कीजिए तीन जो होता है कौन सा दिन का कोड होता है। आपको याद होगा कि मंगलवार का कोड क्या होता है, तीन होता है, यानी डी ऑप्शन जो है राइट आंसर है। 26 जून 1500 को कौन सा दिन था, मंगलवार था।
26 जनवरी 1500 को कौन सा दिन था? ये जो क्वेश्चन आप मात्र पाँच सेकंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगने दूंगा। इसके लिए आपको तीन कोड याद रखना होगा और एक सूत्र याद रखना होगा। महीना का कोड याद रखना होगा, दिन का कोड याद रखना होगा और शताब्दी का कोड याद रखना होगा। अगर आप ये तीन कोड याद रखते हैं तो क्वेश्चन को मात्र पाँच सेकेंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो चलिए फिलहाल इस कोड के ऊपर एक नज़र मारते हैं। देखिए, संडे का कोड होता है वन, मंडे का कोड होता है टू और ट्यूसडे का कोड होता है थ्री और वेडनेसडे का कोड होता है फोर और थर्सडे का कोड होता है फाइव और फ्राइडे का कोड होता है सिक्स और सैटरडे का कोड होता है जीरो। बस आपको इतना ही याद रखना होगा। तो चलिए हम आपको बताते हैं महीना का कोड। कैलेंडर महीना का कोड, जनवरी का कोड होता है वन, फरवरी का कोड होता है फोर और मार्च का कोड होता है फोर और अप्रैल का कोड होता है जीरो और मई का कोड होता है टू और जून का कोड होता है फाइव और जुलाई का कोड होता है जीरो, अगस्त का कोड होता है थ्री और सितंबर का कोड होता है सिक्स, अक्टूबर का कोड होता है वन और नवंबर का कोड होता है फोर और दिसंबर का कोड होता है सिक्स। और एक बात आपको ध्यान में रखना है, यदि आपका क्वेश्चन लीप वर्ष में पूछा जाए और जनवरी और फरवरी महीना के आधार पर यदि क्वेश्चन पूछा जाए तो जनवरी और फरवरी महीना का क्या होता है, कोड चेंज हो जाता है। जनवरी का कोड हो जाएगा जीरो और फरवरी का कोड हो जाएगा थ्री। बस आपको इतना ही याद रखना होगा। तो चलिए हम आपको बताते हैं century Code के बारे में। देखिए, शताब्दी कैलेंडर शताब्दी के कोड के बारे में बता रहा हूँ। चौदह सौ से चौदह सौ निन्यानवे का कोड होता है टू, पंद्रह सौ से पंद्रह सौ निन्यानवे का कोड होता है जीरो, सोलह सौ से सोलह सौ निन्यानवे का कोड होता है सिक्स, उन्नीस सौ से उन्नीस सौ निन्यानवे का कोड होता है जीरो, दो हज़ार से दो हज़ार निन्यानवे का कोड होता है सिक्स, इक्कीस सौ से इक्कीस सौ निन्यानवे का कोड होता है फोर, बाईस सौ से बाईस सौ निन्यानवे का कोड होता है टू, तेईस सौ से तेईस सौ निन्यानवे का कोड होता है जीरो, चौबीस सौ से चौबीस सौ निन्यानवे का कोड होता है सिक्स, पच्चीस सौ से पच्चीस सौ निन्यानवे का कोड होता है फोर, छब्बीस सौ से छब्बीस सौ निन्यानवे का कोड होता है टू और तीन हज़ार से लेकर तीन हज़ार निन्यानवे का कोड होता है टू और चार हज़ार से लेकर चार हज़ार निन्यानवे का कोड होता है सिक्स, पाँच हज़ार से लेकर पाँच हज़ार निन्यानवे का कोड होता है टू। बस आपको इतना ही याद रखना होगा। कैलेंडर क्वेश्चंस को सॉल्व करने का सूत्र, यदि आप इस सूत्र को याद रखते हैं तो कैलेंडर क्वेश्चन आप मात्र पाँच सेकंड में सॉल्व कर सकते हैं। कोई भी कैलेंडर क्वेश्चन आप मात्र पाँच सेकंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं। देखिए, पहले लिखना होगा दिनांक, उसके बाद लिखना होगा महीना का कोड, उसके बाद लिखना होगा वर्ष, उसके बाद लिखना होगा लीप वर्ष और उसके बाद लिखना होगा शताब्दी का कोड। सभी को जोड़ के सात से भाग दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो चलिए क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। 26 जनवरी 1500 को कौन सा दिन था? देखिए, सूत्र के अनुसार पहले हम क्या लिखते हैं, तारीख लिखते हैं। तारीख दिया हुआ 26, उसके बाद लिखते हैं महीना का कोड, महीना दिया हुआ जनवरी और जनवरी का कोड होता है वन, उसके बाद लिखते हैं वर्ष, वर्ष का दो ही डिजिट लिखते हैं, लास्ट दो ही डिजिट, तो दो डिजिट क्या है, जीरो है। उसके बाद लिखते हैं लीप वर्ष, तो जीरो वर्ष के अंदर लीप वर्ष कितना आएगा, जीरो ही आएगा।
उसके बाद लिखेंगे शताब्दी का कोड, तो 1500 की शताब्दी कोड क्या होता है, जीरो होता है। सभी को जोड़िए, सात से भाग दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। सभी को जोड़ेंगे तो कितना होगा, सत्ताईस होगा। सत्ताईस में यदि हम सात से भाग देंगे तो कितना बार में खाएगा, तीन बार में, सत्या अकेश। तो शेष आपका क्या बचा, शेष आपका छः बचा। अब पता कीजिए छः जो है कौन सा दिन का कोड होता है। आपको याद होगा शुक्रवार का कोड क्या होता है, छः होता है। 26 जनवरी 1500 को कौन सा दिन था, शुक्रवार था। लीप वर्ष पता करें मात्र दो सेकंड में। दोस्तों देखिए आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, तो इसमें से हम कैसे पता करें कि कौन सा लीप वर्ष है और कौन सा साधारण वर्ष है। तो इसके लिए आपको यह वीडियो लास्ट तक देखना पड़ेगा। कोई भी वर्ष का लीप वर्ष आप पता करें मात्र दो सेकंड में, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। देखिए आमतौर पर हम लोग क्या करते हैं, चार से भाग देते हैं। कोई भी वर्ष में चार से भाग देने पर यदि भाग पूरा पूरी लग जाए तो वो लीप वर्ष कहलाता है। देखिए यदि हम चार से भाग देने बैठे हैं सभी में तो बहुत समय लग सकता है, तो समय बचत करने के लिए यह ट्रिक मैं लेके आया हूँ। देखिए कोई भी साल का लास्ट दो डिजिट पकड़िए। देखिए लास्ट दो डिजिट क्या है, पचहत्तर है। पचहत्तर में क्या चार से भाग लगेगा, नहीं लगेगा, यानी कि पंद्रह सौ पचहत्तर एक लीप वर्ष नहीं है। उसके बाद सोलह सौ बीस है, तो लास्ट दो डिजिट पकड़िए, बीस। देखिए बीस है, यदि चार से हम भाग देंगे तो भाग पूरा पूरी भाग लग जाएगा, हाँ लग जाएगा, यानी कि सोलह सौ बीस जो है एक लीप वर्ष है। उसके बाद दो हज़ार इक्कीस दिया हुआ है, तो लास्ट दो डिजिट पकड़िए, इक्कीस। इक्कीस में यदि हम चार से भाग देंगे तो पूरा पूरी भाग लगेगा, नहीं लगेगा, यानी कि दो हज़ार इक्कीस एक लीप वर्ष नहीं है। उसको दिया हुआ अठारह सौ उनासी, देखिए उनासी में यदि हम चार से भाग देंगे तो पूरा पूरी भाग लगेगा, नहीं लगेगा, यानी कि अठारह सौ उनासी भी लीप वर्ष नहीं है। तो सोलह सौ बीस एक लीप वर्ष था। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कोई भी कैलेंडर क्वेश्चन सब मात्र पाँच सेकंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। इसके लिए आपको तीन कोड याद रखना होगा और एक सूत्र याद रखना होगा, जो कि उसके ऊपर वीडियो में बना चुका हूँ। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, प्लीज़ उस वीडियो को एक बार जरूर देखिएगा। अगर आप उस वीडियो को कंप्लीट देखते हैं तो कोई भी कैलेंडर क्वेश्चन आप मात्र पाँच सेकेंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। देखिए क्वेश्चन मैं अभी सॉल्व करके दिखाता हूँ। 26 जनवरी 2050 को कौन सा दिन था, 26 जनवरी 2050 को कौन सा दिन था। तो सूत्र के अनुसार पहले हम क्या लिखते हैं, तारीख, तारीख दिया हुआ 26, उसके बाद लिखते हैं महीना का कोड, महीना दिया हुआ जनवरी और जनवरी का कोड होता है वन, उसके बाद लिखते हैं वर्ष, वर्ष का लास्ट दो डिजिट, वर्ष दिया हुआ 2050, लेकिन लास्ट डिजिट दो डिजिट लिखेंगे, सिर्फ 50 को लिखेंगे। उसके बाद लिखेंगे लीप वर्ष। तो लीप वर्ष पता कैसे करें, 50 में हम क्या करेंगे, चार से भाग देंगे, जो आपका भागफल आएगा वही लीप वर्ष कहलाता है। तो 50 में यदि हम चार से भाग देंगे तो कितना भागफल आएगा, 12। उसके बाद उसके बाद लिखना होगा शताब्दी का कोड, तो 2000 की शताब्दी कोड क्या होता है, छः होता है। सभी को जोड़िए, सात से भाग दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। सभी को जोड़ेंगे तो कितना होता है? नाइन्टी फाइव, पंचानवे हो गया। पंचानवे में क्या करेंगे? सात से भाग देंगे तो कितना बार में? तेरह बार में। तेरह सौ कितना होता है? इक्यानवे। तो शेष आपका क्या बचा? शेष आपका चार बच गया। ये जो चार बचा है, अब पता कीजिए कि कौन सा दिन का कोड चार होता है। आपको याद होगा बुधवार का कोड क्या होता है? चार होता है। यानी छब्बीस जनवरी दो हज़ार पचास को कौन सा दिन होगा? बुधवार होगा। दोस्तों, क्या आप भी कोई भी कैलेंडर क्वेश्चंस मात्र पाँच सेकंड के अंदर आप सॉल्व करना चाहते हैं तो इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना होगा और आपको तीन कोड याद रखना होगा और एक सूत्र याद रखना होगा। उसके ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, तो प्लीज़ उस वीडियो को एक बार ज़रूर देखिएगा। अगर आप उस वीडियो को कंप्लीट देखते हैं तो कोई भी कैलेंडर क्वेश्चन सब मात्र पाँच सेकेंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं, आपको कोई परेशानी नहीं होगा। तो चलिए हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए, सूत्र के अनुसार पहले हम क्या लिखते हैं? तारीख लिखते हैं। तारीख दिया हुआ पंद्रह, उसके बाद लिखते हैं महीना का कोड, महीना दिया हुआ अगस्त और अगस्त का कोड होता है तीन। उसके बाद लिखते हैं वर्ष, वर्ष दिया हुआ पंद्रह सौ, लेकिन लास्ट दो ही डिजिट लिखते हैं। लास्ट दो डिजिट क्या है? डबल जीरो डबल जीरो लिखे। उसके बाद लिखते हैं लीप वर्ष, तो जीरो वर्ष के अंदर कितने लीप वर्ष होगा? जीरो ही होगा। उसके बाद लिखते हैं शताब्दी का कोड, तो पंद्रह सौ की शताब्दी कोड क्या होता है? जीरो होता है। सभी को जोड़िए, सात से भाग दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। सभी को जोड़ेंगे तो कितना होगा? अट्ठारह। अट्ठारह हम क्या करेंगे? सात से भाग देंगे तो कितना बार में? दो बार में। सात दूना चौदह, तो शेष आपका क्या बचेगा? शेष आपका चार बचा है। ये जो चार बचा है, अब पता कीजिए कि कौन सा दिन का कोड चार होता है। आपको याद होगा बुधवार का कोड क्या होता है? चार होता है। यानी पंद्रह अगस्त पंद्रह सौ को कौन सा दिन था? बुधवार था। एक मार्च सोलह सौ को कौन सा दिन था? दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कोई भी कैलेंडर क्वेश्चन सब मात्र पाँच सेकंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगने दूंगा। और इसके लिए आपको तीन कोड याद रखना होगा और एक सूत्र याद रखना होगा। उसके ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, तो प्लीज़ उस वीडियो को एक बार ज़रूर देखिएगा। अगर आप उस वीडियो को कंप्लीट देखते हैं तो कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगी, कैलेंडर क्वेश्चंस को सॉल्व करते वक्त कोई परेशानी नहीं होगी। अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट देखते हैं तो इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, एक मार्च सोलह सौ को कौन सा दिन था? तो सूत्र के अनुसार पहले हम तारीख लिखते हैं, उसके बाद महीना का कोड, महीना दिया हुआ मार्च और मार्च का कोड होता है चार। उसके बाद लिखते हैं वर्ष, वर्ष दिया हुआ सोलह सौ, लेकिन लास्ट दो ही डिजिट आपको लिखना है। दो डिजिट क्या है? डबल जीरो है। उसका लिखना होगा लीप वर्ष, तो जीरो वर्ष के अंदर कितने लीप वर्ष होगा? जीरो होगा। उसके बाद लिखना होगा शताब्दी कोड, तो सोलह सौ की शताब्दी कोड क्या होता है? छः होता है। सभी को जोड़िए, सात से भाग दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। सभी को जोड़ेंगे तो कितना होगा? ग्यारह। ग्यारह में यदि हम सात से भाग देंगे तो कितना बार में? एक ही बार में। तो शेष आपका क्या बचेगा? चार। अब पता कीजिए चार जो होता है कौन सा दिन का कोड होता है? आपको याद होगा बुधवार का कोड क्या होता है? चार होता है।
15 अगस्त 5000 को कौन सा दिन होगा? दोस्तों, क्या आप कोई भी कैलेंडर क्वेश्चंस मात्र पाँच सेकेंड के अंदर आप सॉल्व करना चाहते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट देखते हैं तो मात्र पाँच सेकेंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं। देखिए, पंद्रह अगस्त पाँच हज़ार को कौन सा दिन होगा? क्वेश्चन दिखने में बहुत बड़ा लग रहा है, लेकिन पाँच सेकेंड के अंदर सॉल्व होगा, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। देखिए, इसके लिए आपको तीन कोड याद रखना होगा और एक सूत्र याद रखना होगा, जो कि अभी इसी वीडियो में बताने वाला हूं। तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए उस कोड के ऊपर एक नज़र मारते हैं। देखिए, संडे का कोड होता है वन, मंडे का कोड होता है टू और ट्यूसडे का कोड होता है थ्री और वेडनेसडे का कोड होता है फोर और थर्सडे का कोड होता है फाइव और फ्राइडे का कोड होता है सिक्स और सैटरडे का कोड होता है जीरो। बस आपको इतना ही याद रखना होगा। तो चलिए हम आपको बताते हैं महीना का कोड। कैलेंडर महीना का कोड, जनवरी का कोड होता है वन, फरवरी का कोड होता है फोर और मार्च का कोड होता है फोर और अप्रैल का कोड होता है जीरो और मई का कोड होता है टू और जून का कोड होता है फाइव और जुलाई का कोड होता है जीरो। अगस्त का कोड होता है थ्री और सितंबर का कोड होता है सिक्स, अक्टूबर का कोड होता है वन और नवंबर का कोड होता है फोर और दिसंबर का कोड होता है सिक्स। और एक बात आपको ध्यान में रखना है, यदि आपका क्वेश्चन लीप वर्ष में पूछा जाए और जनवरी और फरवरी महीना के आधार पर यदि क्वेश्चन पूछा जाए तो जनवरी और फरवरी महीना का क्या होता है, कोड चेंज हो जाता है। जनवरी का कोड हो जाएगा जीरो और फरवरी का कोड हो जाएगा थ्री। बस आपको इतना ही याद रखना होगा। तो चलिए हम आपको बताते हैं century Code के बारे में। देखिए, शताब्दी कैलेंडर शताब्दी के कोड के बारे में बता रहा हूँ। चौदह सौ से चौदह सौ निन्यानवे का कोड होता है टू, पंद्रह सौ से पंद्रह सौ निन्यानवे का कोड होता है जीरो, सोलह सौ से सोलह सौ निन्यानवे का कोड होता है सिक्स, उन्नीस सौ से उन्नीस सौ निन्यानवे का कोड होता है जीरो, दो हज़ार से दो हज़ार निन्यानवे का कोड होता है सिक्स, इक्कीस सौ से इक्कीस सौ निन्यानवे का कोड होता है फोर, बाईस सौ से बाईस सौ निन्यानवे का कोड होता है टू, तेईस सौ से तेईस सौ निन्यानवे का कोड होता है जीरो, चौबीस सौ से चौबीस सौ निन्यानवे का कोड होता है सिक्स, पच्चीस सौ से पच्चीस सौ निन्यानवे का कोड होता है फोर, छब्बीस सौ से छब्बीस सौ निन्यानवे का कोड होता है टू और तीन हज़ार से लेकर तीन हज़ार निन्यानवे का कोड होता है टू और चार हज़ार से लेकर चार हज़ार निन्यानवे का कोड होता है सिक्स, पाँच हज़ार से लेकर पाँच हज़ार निन्यानवे का कोड होता है टू। बस आपको इतना ही याद रखना होगा। कैलेंडर क्वेश्चंस को सॉल्व करने का सूत्र, यदि आप इस सूत्र को याद रखते हैं तो कैलेंडर क्वेश्चंस आप मात्र पाँच सेकेंड में सॉल्व कर सकते हैं। कोई भी कैलेंडर क्वेश्चन आप मात्र पाँच सेकेंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं। देखिए, पहले लिखना होगा दिनांक, उसके बाद लिखना होगा महीना का कोड, उसके बाद लिखना होगा वर्ष, उसके बाद लिखना होगा लीप वर्ष और उसके बाद लिखना होगा शताब्दी का कोड। सभी को जोड़ के सात से भाग दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो चलिए क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। देखिए, क्वेश्चन में क्या कह रहा है, पंद्रह अगस्त पाँच हज़ार को कौन सा दिन होगा। ये जो क्वेश्चन आप मात्र पाँच सेकेंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। देखिए, सूत्र के अनुसार पहले हम क्या लिखते हैं, तारीख लिखते हैं, उसके बाद लिखते हैं महीना का कोड, महीना दिया हुआ अगस्त और अगस्त का कोड होता है तीन, उसके बाद लिखते हैं वर्ष, वर्ष दिया हुआ पाँच हज़ार, लेकिन लास्ट दो ही डिजिट लिखते हैं, तो दो डिजिट क्या है, जीरो है। उसका लिखते हैं लीप वर्ष, तो जीरो वर्ष के अंदर कितने लीप वर्ष होगा, जीरो होगा। उसके बाद लिखते हैं शताब्दी का कोड, तो पाँच हज़ार की शताब्दी कोड क्या होता है, दो होता है। सभी को जोड़िए, सात से भाग दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। सभी को जोड़ेंगे तो कितना होगा, बीस। उसके सात से भाग देंगे तो कितना बार में, दो बार में, सात दूना चौदह, तो शेष आपका क्या बच गया, शेष आपका छः बच गया। ये जो छः बचा है, आप पता कीजिए कौन सा दिन का कोड छः होता है। आपको याद होगा छः जो होता है शुक्रवार का कोड क्या होता है, छः होता है। यानी पंद्रह अगस्त पाँच हज़ार को कौन सा दिन होगा, शुक्रवार होगा। छब्बीस जनवरी पाँच हज़ार को कौन सा दिन होगा? दोस्तों क्या आप भी कोई भी कैलेंडर क्वेश्चंस मात्र पाँच सेकेंड के अंदर आप सॉल्व करना चाहते हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट देखना होगा। अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट देखते हैं तो कोई भी कैलेंडर क्वेश्चन आप मात्र पाँच सेकेंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं। इसके लिए आपको तीन कोड याद रखना होगा और एक सूत्र याद रखना होगा, जो कि उसके ऊपर वीडियो बना चुका हूँ। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, प्लीज़ उस वीडियो को एक बार जरूर देखिएगा। तो चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए सूत्र के अनुसार पहले हम क्या लिखते हैं, तारीख लिखते हैं। तारीख दिया हुआ छब्बीस, उसके बाद लिखते हैं महीना का कोड, महीना दिया हुआ जनवरी और जनवरी का कोड होता है वन। उसके बाद हम लिखते हैं वर्ष, वर्ष दिया हुआ पाँच हज़ार, लेकिन लास्ट दो ही डिजिट लिखेंगे। लास्ट दो डिजिट क्या है, डबल जीरो है। उसके बाद लिखते हैं लीप वर्ष, तो जीरो वर्ष के अंदर कितने लीप वर्ष होगा, जीरो होगा। उसके बाद लिखते हैं शताब्दी कोड, तो पाँच हज़ार की शताब्दी कोड क्या होता है, दो होता है। सभी को जोड़िए, सात से भाग दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। सभी को जोड़ेंगे तो कितना होगा, उनतीस। उनतीस में यदि हम सात से भाग देंगे तो कितना बार में, चार बार में, सात चौक अट्ठाईस, तो शेष आपका क्या बचा, शेष आपका एक बच गया। ये जो एक बचा है, अब पता कीजिए कि कौन सा दिन का कोड एक होता है। आपको याद होगा रविवार का कोड क्या होता है, एक होता है। यानी छब्बीस जनवरी पाँच हज़ार को कौन सा दिन होगा, रविवार होगा। पंद्रह अगस्त पाँच हज़ार सैंतालीस को कौन सा दिन होगा? दोस्तों क्या आपको पता है कि पंद्रह अगस्त पाँच हज़ार सैंतालीस को कौन सा दिन होगा? आप मात्र पाँच सेकेंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं। कोई भी कैलेंडर क्वेश्चन आप मात्र पाँच सेकेंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं। इसके लिए यह वीडियो आपको लास्ट तक देखना पड़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए पंद्रह अगस्त पाँच हज़ार सैंतालीस को कौन सा दिन होगा? तो सूत्र के अनुसार पहले हम क्या लिखते हैं, तारीख लिखते हैं। तारीख दिया हुआ पंद्रह, उसका लिखते हैं महीना का कोड, महीना दिया हुआ अगस्त और अगस्त का कोड होता है तीन। उसके बाद लिखते हैं वर्ष, वर्ष का लास्ट दो ही डिजिट लिखेंगे। पाँच हज़ार सैंतालीस दिया तो सिर्फ दो डिजिट लिखेंगे, सिर्फ सैंतालीस लिखेंगे। उसके बाद लिखना होगा आपको लीप वर्ष, तो सैंतालीस वर्ष के अंदर कितने लीप वर्ष होगा कैसे पता करें। देखिए सैंतालीस में आपको क्या करना होगा, चार से भाग देना होगा, जो आपका भागफल आएगा वही लीप वर्ष कहलाता है। तो सैंतालीस में हम चार से भाग देंगे तो कितना भागफल आएगा, ग्यारह भागफल आएगा। उसके बाद आपको लिखना होगा शताब्दी का कोड, तो पाँच हज़ार की शताब्दी कोड क्या होता है, दो होता है। सभी को जोड़िए, सात से भाग दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। सभी को जोड़ेंगे तो कितना होगा, अठहत्तर। अठहत्तर में हम क्या करेंगे, सात से भाग देंगे तो कितना बार में, ग्यारह बार में, ग्यारह सते कितना होता है, सतहत्तर। तो शेष आपका क्या बचा, शेष आपका एक बच गया। ये जो एक बचा है अब पता कीजिए कि कौन सा दिन का कोड एक होता है। आपको याद होगा रविवार का कोड क्या होता है, एक होता है। तो दोस्तों कोई भी कैलेंडर क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए आपको तीन कोड याद रखना होगा और एक सूत्र याद रखना होगा, जो कि उसके ऊपर वीडियो में बना चुका हूँ। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, तो प्लीज़ उस वीडियो को एक बार जरूर देखिएगा। अगर आप उस वीडियो को कंप्लीट देखते हैं तो कोई भी कैलेंडर क्वेश्चन सब मात्र पाँच सेकेंड के अंदर आप सॉल्व कर सकते हैं।